नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ऋचा सिन्हा, ek Biharin, और मेरी चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों कैसे हैं आप सब, ये बताने के लिए जल्दी से मेरे कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिख दीजिए। माता रानी आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूर्ण करें। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि सुबह उठकर सबसे पहले आपको क्या करना चाहिए, क्या देखना चाहिए, क्या सोचना चाहिए और किस मंत्र का जप करना चाहिए। दोस्तों ये बहुत छोटा सा उपाय है और जिसको करके आप अपनी दिनचर्या को ही नहीं, आप अपने जीवन को, अपने व्यक्तित्व को बदल सकते हैं। दोस्तों हमारे शास्त्रों में ऋषि मुनियों ने जीवन के हर पहलू को विस्तार पूर्वक वर्णित किया है। बस ज़रूरत है उसको जानने की, उसको समझने की और उसको करने की। मैं आज आपको जो भी बताऊंगी वो शास्त्र संगत है, हमारे ग्रंथों में वर्णित है। दोस्तों मैं कोशिश करूंगी सुबह हमें क्या करना चाहिए इसका वैज्ञानिक और आध्यात्मिक पहलू दोनों ही विस्तार पूर्वक समझा सकूं। तो चलिए देखते हैं। इससे पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक भी कर दीजिए, फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो चलिए देखते हैं। दोस्तों हमें सुबह उठ करके क्या सोचना चाहिए, क्या करना चाहिए, किस मंत्र का जप करना चाहिए और क्या देखना चाहिए, इसको बताने से पहले मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि सुबह का समय इतना ज़्यादा महत्वपूर्ण क्यों है, सुबह ही ये सब क्यों करना चाहिए। दोस्तों सुबह का समय बहुत महत्वपूर्ण है, ये हमारे शास्त्रों में भी वर्णित है। सुबह जब हम सो के उठते हैं तो उस समय हमारा अवचेतन मन, सबकॉन्शियस माइंड ज़्यादा एक्टिव होता है। हमारा कॉन्शियस माइंड उस वक्त उतना ज़्यादा एक्टिव नहीं होता है और हमारे सबकॉन्शियस माइंड में बहुत ही ज़्यादा शक्ति होती है, बहुत ज़्यादा पावर होती है। उसमें जैसी बातें आप डालते हैं वैसा ही आपका व्यक्तित्व बनता है, वैसे ही आपका भविष्य बनता है। तो हमारे ऋषि मुनि तो सदियों से योग और साधना से अपने सबकॉन्शियस माइंड को, अवचेतन मन को साधते आए हैं, लेकिन अब ये बातें वैज्ञानिक रूप से भी प्रमाणित हो चुकी हैं कि हमारे सबकॉन्शियस माइंड में बहुत ही ज़्यादा शक्ति होती है। तो दोस्तों सुबह के समय जैसा कि मैंने बताया कि अवचेतन मन, अनकॉन्शियस, सबकॉन्शियस माइंड ज़्यादा एक्टिव होता है, तो उस समय हम जैसी एनर्जी, जैसी बातें सोचते हैं, पॉजिटिव थिंकिंग या निगेटिव थिंकिंग, जैसी बातें सोचते हैं उसका हमारे जीवन पे, हमारे मस्तिष्क पे, हमारी सोच पे, हमारे व्यक्तित्व पे बहुत ही गहरा असर होता है। तो बात करते हैं कि सुबह उठ कर के सबसे पहले हमें क्या करना चाहिए। सुबह उठ के सबसे पहले हमें हाथ जोड़ के अपने इष्ट देव को याद करना चाहिए, अपने इष्ट देव को प्रणाम करना चाहिए। आप जिस भी भगवान की साधना करते हैं, पूजा करते हैं, हाथ जोड़ के उन्हें याद कीजिए, उनके प्रति अपना आभार प्रकट कीजिए। दोस्तों हमें जब भी कोई कमी होती है या जो जब भी हमें कुछ भी चाहिए होता है तो हम भगवान के सामने हाथ जोड़ते हैं और अपनी मनोकामना उनके सामने रखते हैं, उनसे अपनी मनोकामना पूरा करने की प्रार्थना करते हैं। लेकिन सुबह के समय आपको भगवान से किसी मनोकामना की पूर्ति की प्रार्थना नहीं करनी है। सुबह सुबह आप भगवान से आभार प्रकट कीजिए। भगवान ने आपको जीवन में जो भी कुछ दिया है, जितना सब कुछ दिया है, उसके प्रति आप भगवान से आभार प्रकट कीजिए। उसके लिए आप भगवान को धन्यवाद कीजिए और कोटि कोटि बार प्रणाम कीजिए। हमारे पास जो भी है वो अनमोल है, वो हमें भगवान का तोहफा है, भगवान का गिफ्ट है। तो उसके लिए हमें भगवान को रोज़ धन्यवाद बोलना चाहिए। तो सुबह का समय सबसे अच्छा समय है और उन्होंने आपको जीवन में जो भी कुछ दिया है, जो खुशियाँ दी हैं, जो भी कुछ दिया है, उसके लिए आप अपना आभार प्रकट कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों हमें अपने दोनों हथेलियों को जोड़ करके और अपनी हथेलियों के दर्शन करने चाहिए। हमारे हथेलियों में बड़ी शक्ति है दोस्तों, हमारे हथेलियों में हमारे भाग्य की लकीरें हैं। साथ ही ये बताया गया है कि हमारे हथेलियों में माता लक्ष्मी का कर आग्रे वसती लक्ष्मी, यानी कि कर के सबसे आगे के भाग में लक्ष्मी का वास होता है। कर मध्य सरस्वती, कर के मध्य में सरस्वती देवी का वास होता है। और कर मूले तो गोविंद, कर के मूल में गोविंद का वास होता है। तो उनके दर्शन हमें सुबह सुबह करने चाहिए। हमारे हाथों के लकीरों में हमारा भाग्य छिपा होता है। हम जो भी कर्म करते हैं अपने हाथों से करते हैं और कर्म से ही हमारे भाग्य बदल जाते हैं। तो दोस्तों सुबह सुबह हमें अपने हथेलियों के दर्शन करने चाहिए। इससे माता लक्ष्मी, माता सरस्वती और श्री गोविंद के भी दर्शन होते हैं और उन्हें प्रणाम करना चाहिए और हमें एक मंत्र दोहराना चाहिए। वो मंत्र है, कर आग्रे वसति लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूले तु गोविंद प्रभाते kar darshanam. और हमें फिर प्रणाम करना चाहिए। दोस्तों ये बहुत ही कारगर और आजमाया हुआ उपाय है। इसको करके अपने भाग्य की लकीरों को भी आप बदल सकते हैं और अपनी मनोवांछित इच्छा को पूरी कर सकते हैं। दोस्तों कोई भी काम एक दिन में चमत्कारिक प्रभाव नहीं दिखाती। इन चीज़ों को आप अपने जीवन में साध लें, रोज़ कर लें, अपनी हैबिट बना लें और आप इसका प्रभाव, इसका इफ़ेक्ट अपने जीवन पे प्रत्यक्ष रूप से देख सकते हैं। अब दोस्तों अब इसके बाद हमें क्या करना है, तो हम उठने के बाद सबसे पहले अपने पलंग से उतरते हैं और धरती पे पैर रखते हैं, लेकिन हमें ऐसा नहीं करना है। हमें धरती पे पैर रखने से पहले हमें धरती माता को प्रणाम करना है। धरती हमारी माता है, उनने हमारे भार को उठाया हुआ है, उन्हीं से हमें अन्न, जल और वायु सब कुछ प्राप्त होता है। तो हमें उन्हें सबसे पहले प्रणाम करना है और हम अपना आभार उनके प्रति प्रकट करना। अगर आप इन चीज़ों को अपने जीवन में साध लें और आप इसको अपने हैबिट बना लें तो आप अपने जीवन में बदलाव प्रत्यक्ष रूप से देख सकते हैं। इसका बहुत ही सकारात्मक प्रभाव आपकी दिनचर्या पर ही नहीं, आपके जीवन, आपके व्यक्तित्व पे पड़ता है। दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरा ये वीडियो पसंद आएगा और आप इन आदतों को अपने जीवन में साध के इनके सकारात्मक प्रभाव अपने जीवन पे महसूस करेंगे। दोस्तों, अगर आपके मन में कोई प्रश्न है या आप किसी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो चाहते हैं तो मेरे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइए, ज़रूर बताइए। और अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दीजिए, फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। So thanks for now, bye bye.